हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं NEWS JHARKHAND। समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, झारखंड की खबरों से अपडेट होने का। तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को। झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम गिरफ्तार, ED ने सात घंटे की पूछताछ के बाद अरेस्ट किया, आज कोर्ट में होगी पेशी। झारखंड के मंत्री आलमगीर आलम को ED ने बुधवार को गिरफ्तार कर लिया है। उनको बुधवार को दूसरे दिन भी ED के दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाया गया था। बुधवार को ED के अधिकारियों ने उनसे लगभग सात घंटे की लंबी पूछताछ की है। पूछताछ के बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं मंगलवार को भी अधिकारियों ने उनसे पूछताछ की थी। मंगलवार को मंत्री आलमगीर से 10 घंटे तक पूछताछ की गई थी। बता दें कि मंत्री आलमगीर आलम से ED की टीम उनके पीएस संजीव लाल के नौकर जहांगीर के आवास से 35 करोड़ की राशि जो कैश मिलने के मामले में पूछताछ कर रही है। पीएस संजीव लाल के प्रोजेक्ट भवन स्थित उनके चैम्बर से भी 2 लाख रुपए कैश बरामद किए गए थे। गौरतलब है कि मंत्री के पीएस संजीव लाल के नौकर जहांगीर आलम के घर से पैंतीस दशमलव दो तीन करोड़ रुपए की बरामदगी के मामले में पूछताछ के लिए ED ने आलमगीर आलम को 12 मई को समन किया था। आलमगीर ने नोटिस मिलने के बाद कहा था कि वह ED के सवालों का जवाब देंगे। पीएस संजीव लाल के बारे में पूछने के बारे में आलमगीर ने कहा था कि संजीव लाल इससे पहले भी दो तीन विधायकों के साथ काम कर चुके हैं। उनके अनुभव के आधार पर उन्होंने अपना पीएस बनाया था। इधर आज गुरुवार को मंत्री आलमगीर आलम को 10 बजे पीएमएलए कोर्ट में पेश किया जाएगा। इस दौरान ED कोर्ट से रिमांड की मांग करेगी। आलमगीर की गिरफ्तारी से इंडी के चुनावी अभियान को झटका, कमीशन के खेल से जुड़े कई और नाम आएंगे सामने। झारखंड सरकार की बड़ी परेशानी। झारखंड सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। अब सवाल यह है कि क्या इनकी गिरफ्तारी का असर झारखंड सरकार पर पड़ेगा? क्या आलमगीर आलम इस्तीफा देंगे? अगर इस्तीफा नहीं देते हैं तो विभाग का काम कैसे चलेगा? क्या कांग्रेस आलमगीर का मंत्री पद किसी और नेता को दे सकती है? इन सारे सवालों के जवाब हमने एक्सपर्ट से समझने की कोशिश की। वरिष्ठ पत्रकार अमरेंद्र कहते हैं कि आलमगीर आलम की गिरफ्तारी का कोई खास असर नहीं पड़ेगा। उनकी गिरफ्तारी से सरकार संकट में नहीं है। अब तक उन्होंने इस्तीफा का ऐलान नहीं किया है। मंत्री और सरकारी अधिकारी के पद में फर्क होता है। उन्हें मंत्री पद से हटाया नहीं जा सकता है, उन्हें इस्तीफा ही देना होगा। अमरेंद्र बताते हैं कि विभाग पर कोई भी खास असर नहीं पड़ेगा। अगर आलमगीर आलम इस्तीफा नहीं देते हैं तो उनके विभाग की जिम्मेदारी सीएम चंपई सोरेन के पास होगी। मुख्यमंत्री सभी विभाग का मुखिया होता है। इस स्थिति में ग्रामीण विभाग की सारी फाइलें सीधे सीएम के पास जाएंगी। अब संभावना है कि इस गिरफ्तारी के साथ ही कई और नाम सामने आ सकते हैं जो इस कमीशन के खेल का हिस्सा थे। वरिष्ठ पत्रकार चंदन मिश्रा कहते हैं कि अभी चुनाव का माहौल है। आलमगीर आलम की गिरफ्तारी से इंडी गठबंधन की चुनावी अभियान को झटका लगेगा।
लूट और भ्रष्टाचार की सजा भुगतनी ही पड़ेगी, आलमगीर की गिरफ्तारी के बाद बोले बाबूलाल। बाबूलाल मरांडी ने बुधवार को चंपई सरकार में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम की ED द्वारा हुई गिरफ्तारी पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि लूट और भ्रष्टाचार में शामिल लोगों को सजा भुगतनी ही पड़ेगी। बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि कांग्रेस भ्रष्टाचार की जननी, पोषक और संरक्षक है। राज्य में कांग्रेस पार्टी जब जब सत्ता में शामिल हुई, राज्य को लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस, झामुमो, राजद गठबंधन को सत्ता सिर्फ कमाई के लिए चाहिए, जनता की सेवा के लिए नहीं। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। गांडे उपचुनाव में जेएमएम की कल्पना मुर्मू सोरेन को मिलेगा सीपीआई का समर्थन, 20 मई को है वोटिंग। गांडे उपचुनाव में जेएमएम प्रत्याशी कल्पना मुर्मू सोरेन को सीपीआई समर्थन देगी। बता दें कि यहां 20 मई को विधानसभा के लिए वोटिंग होनी है। इस बारे में सीपीआई की ओर से बुधवार को बयान जारी किया गया है। पार्टी की ओर से प्रदेश सचिव महेंद्र पाठक ने जारी बयान में कहा है कि गांडे विधानसभा उपचुनाव में झामुमो प्रत्याशी कल्पना सोरेन को समर्थन दिया जाएगा। कार्यकर्ताओं को भी इस बारे में सूचना दी गई है। पार्टी ने मतदाताओं से अपील की है कि कल्पना को भारी मतों से विजय बनाकर विधानसभा में भेजें। मौके पर पाठक ने आगे कहा है कि भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के प्रत्याशी हजारीबाग, चतरा एवं दुमका लोकसभा से चुनाव लड़ रही है। इन तीनों लोकसभा सीटों के बाद जिन सीटों पर सीपीआई के प्रत्याशी नहीं हैं, उन सीटों पर राष्ट्रीय परिषद के फैसले के अनुसार बीजेपी को हराने वाले दल और उम्मीदवारों को पार्टी समर्थन की घोषणा कर चुकी है। झारखंड में 18 मई तक जारी रहेगा तापमान वृद्धि, राजधानी का पारा फिर पहुंचेगा 40 के पार। राज्य के मौसम में एक बार फिर से गर्मी का एहसास शुरू हो गया है। आंशिक बादल के साथ ही तापमान में वृद्धि से लोगों को गर्मी और उमस का एहसास हो रहा है। तापमान में वृद्धि से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। मौसम विज्ञान केंद्र की माने तो आने वाले 19 मई तक राज्य के अधिकांश हिस्सों में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं 20 मई से राज्य के कुछ हिस्सों में बारिश के साथ थंडरिंग की भी संभावना व्यक्त की गई है। केंद्र के अनुसार 20 मई से राज्य के उत्तर पूर्वी और मध्य हिस्सों में बारिश की संभावना है। इसमें देवघर, गिरिडीह, धनबाद, दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहिबगंज में बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही इन इलाकों में तेज गति से हवा चलने की भी जानकारी दी गई है। मौसम केंद्र की माने तो 19 मई तक राज्य के तापमान में लगातार वृद्धि दर्ज की जाएगी, जो 5 डिग्री तक की वृद्धि होगी, जिससे लोगों को गर्मी का एहसास होगा। वहीं राजधानी रांची की बात करें तो 20 मई तक राजधानी में आंशिक बादल छाए रहने की जानकारी दी गई है। इसके साथ ही तापमान में वृद्धि होने की संभावना व्यक्त की गई है। हालांकि 18 मई तक राजधानी का तापमान 40 डिग्री तक पहुंचने की जानकारी दी गई है।
पूरी कैबिनेट ही जेल जाकर मानेगी। मंत्री आलमगीर की गिरफ्तारी पर दीपक प्रकाश का तंज। झारखंड सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम को ED ने गिरफ्तार कर लिया है। मंत्री आलमगीर की गिरफ्तारी पर बीजेपी के राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने ED के इस एक्शन के बाद झारखंड की चंपई सोरेन सरकार पर तीखा तंज किया है। दीपक प्रकाश ने कहा है कि लगता है कि पूरी कैबिनेट ही जेल जाकर मानेगी। गौरतलब है कि इससे पहले 31 जनवरी को ED ने तत्कालीन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को कथित जमीन घोटाला केस के सिलसिले में गिरफ्तार किया था। गौरतलब है कि ED ने मंत्री आलमगीर आलम को 6 और 7 मई को उनके पीएस संजीव लाल के घरेलू सहायक जहांगीर आलम के फ्लैट सहित अन्य ठिकानों से बरामद हुए तकरीबन सैंतीस करोड़ रुपए कैश की बरामदगी के सिलसिले में गिरफ्तार किया है। तेज रफ्तार स्कॉर्पियो ने कुचला दो बच्चियों की मौत, आक्रोशित ग्रामीणों ने किया सड़क जाम, चालक को पकड़कर पुलिस को सौंपा। चतरा जिले के कोयलांचल टंडवा थाना क्षेत्र के सेरनदा गांव में हुए दर्दनाक सड़क हादसे में दो मासूम बच्चियों की दर्दनाक मौत हो गई। तेज रफ्तार बेकाबू स्कॉर्पियो वाहन ने सड़क पार कर स्कूल जा रही स्कूली छात्राओं को टक्कर मार दी। इस घटना में घायल दोनों बच्चियों को प्राथमिक जो स्वास्थ्य केंद्र टंडवा में भर्ती कराया गया था, जहां से प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए दोनों छात्राओं को हजारीबाग मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया था। वहां से भी रिम्स रेफर कर दिया, लेकिन एक ने हजारीबाग अस्पताल और दूसरे ने रामगढ़ से रांची ले जाने के दौरान रास्ते में ही दम तोड़ दिया। घटना में मृतक छात्रा की पहचान सेरंगदाग गांव निवासी प्रमोद गुप्ता की 10 वर्षीय पुत्री कीर्ति कुमारी और केशव शाह की 10 वर्षीय बेटी उषा कुमारी के रूप में हुआ है। इधर घटना के विरोध में आक्रोशित ग्रामीणों ने स्कॉर्पियो चालक को पकड़कर पुलिस को सौंपते हुए सिमरिया टंडवा मुख्य सड़क को जाम कर दिया। रांची के न्यूक्लियस मॉल में ED विष्णु अग्रवाल के मॉल का किया सर्वे, जमानत पर बाहर हैं कारोबारी, जमीन घोटाला मामले में हुए थे गिरफ्तार। रांची में प्रवर्तन निदेशालय ED की टीम बुधवार को न्यूक्लियस मॉल सर्वे करने पहुंची। ED के साथ सदर सीओ पहुंचे थे। बता दें कि जमीन घोटाला मामले के आरोपी विष्णु अग्रवाल का इस मॉल में मालिकाना हक है। ED की टीम मॉल के पूरे इलाके की जांच की। कारोबारी विष्णु अग्रवाल इस वक्त जमानत पर बाहर हैं। सूत्रों की माने तो ED की टीम ने यह जानने की कोशिश की कि मॉल की जमीन का एरिया कितना है, इसके निर्माण में कितना खर्च किया गया। ED की टीम विष्णु अग्रवाल के प्रॉपर्टी का असेसमेंट कर रही है। उसी के तहत न्यूक्लियस मॉल का सर्वे कराया गया है। मिली जानकारी के अनुसार दोपहर के बाद ED की एक टीम रांची के लालपुर थाना क्षेत्र स्थित न्यूक्लियस मॉल पहुंची। आने के बाद पूरे मॉल का असेसमेंट किया गया, साथ ही पूरे जमीन की मापी भी कराई गई। इस मामले में अब तक न्यूक्लियस मॉल या ED की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। गिरिडीह में तेरह हजार रुपए घूस लेते धराया डाक सेवक, सीबीआई को आपत्तिजनक दस्तावेज भी मिले। सीबीआई ने गिरिडीह के मुंडरो शाखा डाकघर के एक ग्रामीण डाक सेवक को रुपयों की रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार किया है। सीबीआई ने शिकायतकर्ता से तेरह हजार रुपए रिश्वत लेते डाक सेवक को गिरफ्तार किया। सीबीआई ने पीड़ित की शिकायत के आधार पर आरोपी के विरुद्ध मामला दर्ज किया। दरअसल शिकायतकर्ता का आरोप है कि मुंडरो उप डाकघर में अनुकूल निरीक्षण रिपोर्ट जारी करने के लिए आरोपी ने पच्चीस हजार रुपए घूस मांगा था। इसके बाद सीबीआई ने जाल बिछाकर आरोपी को शिकायतकर्ता से तेरह हजार रुपए रिश्वत लेते हुए पकड़ लिया। पोस्ट मास्टर के आधिकारिक एवं आवासीय परिसरों में तलाशी ली गई, जिसमें आपत्तिजनक दस्तावेज बरामद हुए। आरोपी ग्रामीण डाक सेवक को गिरफ्तार कर लिया गया। भाजपा प्रत्याशी अन्नपूर्णा देवी के समर्थन में हिमंत बिस्वा शर्मा ने गिरिडीह में की जनसभा, कहा 400 पार के नारे में उलझ कर रह गया इंडी गठबंधन। गिरिडीह भाजपा का दूसरा विजय संकल्प सभा बुधवार को देवरी में हुआ। इस दौरान भाजपा के जो है फायर ब्रांड नेता और असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा और भाजपा प्रत्याशी अन्नपूर्णा देवी के साथ जमुआ विधायक केदार हाजरा, राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश भी शामिल हुए। विजय संकल्प सभा में लाखों की भीड़ जुटी। मौके पर हेमंत ने इंडी गठबंधन पर जमकर प्रहार किया और कहा कि इंडी गठबंधन भी कह रहा है कि मोदी सरकार फिर से बनेगी, लेकिन वो 400 पार का नारा क्यों लगा रहे हैं। इसमें इंडी गठबंधन अब उलझ गया है और मोदी ने स्पष्ट कर दिया है कि काशी में ज्ञानवापी और मथुरा मंदिर विवाद को खत्म करने के लिए 400 पार जरूरी है। सीएम शर्मा ने कहा है कि पहले जब 300 सीट मिली तो 370 हटा और राम मंदिर का निर्माण हुआ और अब 400 पार के नारे का मकसद सिर्फ देश के दोनों विवाद को खत्म करना है। इधर विजय संकल्प सभा को केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने भी संबोधित किया। झारखंड के नौवीं के बच्चों का रिजल्ट आएगा इस हफ्ते, ग्यारहवीं में दाखिला शुरू। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद जेसीईआरटी नौवीं क्लास का रिजल्ट इस हफ्ते जारी कर सकता है। बोर्ड ने आठवीं का रिजल्ट भी अभी तक जारी नहीं किया है। इसी बीच जैक, सीबीएसई और सीआईएसई दसवीं का रिजल्ट जारी होने के साथ ही ग्यारहवीं में नामांकन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। राजधानी के प्लस टू स्कूलों और इंटर कॉलेजों में ऑनलाइन और ऑफलाइन माध्यम से एडमिशन फॉर्म उपलब्ध कराए जा रहे हैं। वहीं निजी स्कूलों में प्रवेश परीक्षा प्रक्रिया पूरी कर प्रोविजनल एडमिशन पूरा जो है करा लिया गया है। अब विद्यार्थी अपने बोर्ड के अंक के आधार पर फाइनल एडमिशन ले सकते हैं। रामगढ़ में असम के सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा ने हजारीबाग प्रत्याशी मनीष जायसवाल के पक्ष में की चुनावी सभा। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने रामगढ़ के रजरप्पा सीसीएल ग्राउंड में हजारीबाग संसदीय क्षेत्र के भाजपा उम्मीदवार मनीष जायसवाल के पक्ष में बुधवार को चुनावी जनसभा को संबोधित किया। इस दौरान भाजपा के राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, आजसू से रामगढ़ विधायक सुनीता चौधरी सहित कई नेता और कार्यकर्ता मौजूद थे। इस दौरान सीएम हिमंत बिस्वा शर्मा ने कांग्रेस और जेएमएम पर जमकर निशाना साधा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों को मजबूत करने की अपील जनसभा में मौजूद लोगों से की। वहीं हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा कि चार चरण का चुनाव हो चुका है और इसमें कोई संदेह नहीं है कि मोदी जी 400 पार कर एक बार फिर केंद्र में सरकार बनाएंगे। वहीं उन्होंने कांग्रेस को निशाने पर लेते हुए कहा कि राहुल बाबा का एक ही सपना है कि 400 पार नहीं होना चाहिए। असम के सीएम शर्मा ने कहा कि पहले जब हमारे पास 330 सीट थी तो राम मंदिर बन गया है। मंदिर निर्माण के बाद हिंदू समाज के साथ हर भारतीय में प्रबल उत्साह है।
आदित्यपुर इंडस्ट्रियल एरिया की कंपनी में ब्लास्ट, कई मजदूर झुलसे। सरायकेला खरसावां जिले के आदित्यपुर इंडस्ट्रियल एरिया के फेज सिक्स स्थित बालाजी कृष्णा इंजीटेक कंपनी में हुए ब्लास्ट में सात मजदूर घायल हो गए। घायलों को तत्काल इलाज के लिए टाटा मुख्य अस्पताल ले जाया गया है, जहां दो लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। घायलों में ललन सिंह, सोमा जामुदा, दिलीप मुर्मू समेत अन्य लोग शामिल हैं। बताया जाता है कि यहां स्टील कास्टिंग फाउंड्री का काम चल रहा था। यहां पहले से ही फर्नेस स्थापित है। बताया जाता है कि फर्नेस में ही अचानक से ब्लास्ट हो गया, जहां करीब सात से अधिक मजदूर काम कर रहे थे। ब्लास्ट होने से पिघला हुआ लोहा का बाल्टी ही मजदूरों के पास गिर गया, जिससे करीब सात मजदूर बुरी तरह से झुलस गए। उनको तत्काल टीएमएच ले जाया गया, जहां उनका इलाज चल रहा है। घटना की सूचना मिलने के बाद घटनास्थल पर फायर ब्रिगेड की दमकलों को मंगाया गया, जहां आग पर काबू पाया गया। सभी लोगों को सुरक्षित निकाला गया और फिर जांच शुरू की गई। रामगढ़ के पतरातू में नहाने के दौरान पानी में डूबने से युवक की मौत। पतरातू डैम के पास स्थित मां पंचबहिनी मंदिर के समीप पतरातू डैम के फाटक के नीचे सुमित कुमार उम्र बत्तीस वर्षीय पिता विसुन साव सुंदर नगर भुरकुंडा निवासी अपने छोटे छोटे दो जो भतीजी के साथ डैम घूमने आया। इस दौरान उसे नहाने की इच्छा हुई तो वह पंचवहिनी मंदिर के पास डैम फाटक के नीचे नहाने चला गया। वहां स्थित गड्ढे में एक बार डुबकी करने के बाद जब वह बाहर नहीं आया तो उसके छोटे छोटे भतीजी ने शोर मचाया। तब आसपास के लोगों ने बड़ी मुश्किल से सुमित कुमार को बाहर निकाला और इसकी जानकारी पतरातू थाने को दिया गया। पतरातू थाना प्रभारी शिवलाल गुप्ता ने उसे तुरंत सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पतरातू लाया, जहां डॉक्टरों ने सुमित कुमार को मृत घोषित कर दिया। शव को पोस्टमार्टम के लिए रामगढ़ भेजा गया। बताया जाता है कि सुमित कुमार दो भाई एक बहन है, जिनमें से वह छोटा है। यहाँ हम पढ़ाई लिखाई और सिंचाई कमाई की बात करने आए हैं, हजारीबाग में बोले तेजस्वी यादव। बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने हजारीबाग बरही में चुनावी सभा में कहा है कि हम यहाँ पढ़ाई लिखाई और सिंचाई कमाई की बात करने आए हैं। तेजस्वी यादव हजारीबाग लोकसभा के इंडिया गठबंधन समर्थित कांग्रेस उम्मीदवार जयप्रकाश भाई पटेल के समर्थन में बुधवार को जनसभा में बोल रहे थे। इसमें बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री मुख्य रूप से शामिल हुए। सभा में उपस्थित विधायक अंबा प्रसाद सहित नेताओं ने संबोधित कर जयप्रकाश भाई पटेल को भारी मतों से विजय बनाने का आह्वान किया। मिली खबर के मुताबिक उपस्थित लोगों ने भी हाथों को उठाकर अपना समर्थन जयप्रकाश भाई पटेल को दिया। गिरिडीह में एनडीए प्रत्याशी चंद्र प्रकाश चौधरी ने किया वकालत खाना का भ्रमण, वकीलों से मांगा समर्थन। गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी बुधवार को शहर के कई इलाकों में डोर टू डोर कैंपेन किया। इस दौरान सांसद चौधरी के साथ अधिवक्ता संघ के महासचिव शाह भाजपा नेता चुन्नू कांत, अधिवक्ता मनीष मंडल, धर्मेंद्र सिन्हा, रेणु वर्मा, दिलीप सिन्हा, अमित कुमार, संजीव वर्मा समेत कई अधिवक्ता इस दौरान सांसद चौधरी के साथ मौजूद थे। सांसद चौधरी ने वकालत खाना में इस दौरान कई अधिवक्ताओं से मुलाकात किया और उनके परेशानियों को सुना। मौके पर सांसद चौधरी ने पीएम मोदी के कार्यकाल पर कहा है कि जिनके नाम का डंका विश्व भर में बज रहा है, उन्हें अब देश को बेचने वाले इंडी गठबंधन के नेता सवाल उठा रहे हैं, जबकि पीएम मोदी के कार्यकाल से हर कोई वाकिफ है। सांसद इस दौरान एक एक वकीलों के टेबल पर गए और वकीलों से बात किया और 25 मई को होने वाले चुनाव में समर्थन देने की मांग किया। रांची के साइबर सेल ने ठगी के एक करोड़ एक लाख अस्सी हजार रुपए पीड़ितों को लौटाए। अपराध अनुसंधान विभाग सीआईडी के साइबर अपराध थाने में मार्च 2022 से अब तक बाईस हजार नौ सौ चौबीस मामले दर्ज हुए हैं। इस बार त्वरित कार्रवाई करते हुए ग्यारह करोड़ बत्तीस लाख तीस हजार रुपए फ्रीज किए गए। फरवरी से लेकर अब तक पिछले तीन महीने में साइबर अपराध थाने में साइबर ठगी से संबंधित 18 कांडों में पीड़ितों को पैसा रिफंड कराया गया। साइबर सेल की टीम ने साइबर ठगी के एक करोड़ एक लाख अस्सी हजार सात सौ इक्यानवे रुपए पीड़ितों को रिफंड कराया। सीआईडी के साइबर अपराध थाना के डीएसपी नेहा बाला ने बुधवार को बताया कि साइबर ठगी का शिकार होने पर आप साइबर अपराध की हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य पर शिकायत दर्ज करा सकते हैं। रिपोर्ट किए जाने पर साइबर थाना ठगी से संबंधित बैंक खाता और ट्रांजैक्शन को ब्लॉक करता है। डीएसपी ने बताया कि केंद्रीय गृह मंत्रालय ने साइबर ठगी की रिपोर्टिंग के लिए नेशनल जो है साइबर क्राइम जो है रिपोर्टिंग पोर्टल की शुरुआत की है। रांची में नरेंद्र मोदी पर बरसे कांग्रेस नेता जयराम रमेश, बोले झूठ की महामारी फैला रहे आउटगोइंग प्रधानमंत्री। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश बुधवार को भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर बरसे। पीएम मोदी को आउटगोइंग प्रधानमंत्री करार देते हुए कहा कि वह झूठ की महामारी फैला रहे हैं। जयराम रमेश ने दावा किया है कि चार चरणों के चुनाव के बाद स्पष्ट हो गया है कि भाजपा सत्ता में नहीं आने वाली। झारखंड की राजधानी रांची स्थित प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए जयराम रमेश ने कहा है कि चुनाव के चार चरण खत्म हो चुके हैं, तीन सौ उनासी सीटों पर चुनाव हो चुका है। दो चरण के बाद ही परिणाम स्पष्ट हो गए थे कि दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी भाजपा साफ और पश्चिम व उत्तर पूर्वी भारत में उनकी सीटें साफ होने वाली है। उन्होंने कहा कि बाकी बचे तीन सीटों से नतीजों में कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आउटगोइंग प्रधानमंत्री हैं। श्रावणी मेला, देवघर दुमका की सड़कें होंगी दुरुस्त, टेंडर जारी। पथ निर्माण विभाग ने देवघर व दुमका की सड़कों को चकाचक करने के लिए टेंडर जारी कर दिया है। करीब तीन दर्जन रोड इसके तहत बनाए जाएंगे। देवघर में प्रसिद्ध श्रावणी मेला 2024 के चलते इन सड़क निर्माण की स्वीकृति सरकार ने दी थी, जिसके बाद इसे बनाने के लिए निविदा जारी की गई है। जून के पहले सप्ताह तक निविदा भरने की अंतिम तिथि रखी गई है। आचार संहिता हटते ही निविदाओं को जो है फाइनल किया जाएगा। यह प्रयास होगा कि अगले दो माह में सारी सड़कों को चकाचक कर दिया जाए। इनमें बाईपास भी शामिल हैं जिन्हें दुरुस्त किया जाएगा। इसके अलावे सड़कों के किनारे रंग रोगन, झाड़ी कटाई, साइनेज लगाने सहित कई जो छोटे छोटे कार्य किए जाएंगे। यह प्रयास हो रहा है कि श्रावणी मेला के दौरान बड़ी संख्या में आने वाले श्रद्धालुओं को कोई परेशानी ना हो। लगभग तैंतालीस एकड़ की योजनाओं पर निविदा जारी की जाएगी। इनमें आवासीय परिसर का जीर्णोद्धार भी शामिल है। बासुकीनाथ धाम से शिवगंगा पहुंच पथ के किनारे retaining wall, Basukinath bus stand पथ सहित कई रोड शामिल हैं।
युवाओं को बेरोजगार करने वाली मोदी सरकार को बदलने का आ गया समय, यशस्विनी सहाय। कांग्रेस प्रत्याशी यशस्विनी सहाय और पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय ने विभिन्न क्षेत्रों में बुधवार को चुनावी बैठक, पद यात्रा, जनसंपर्क और सभाएं कर मतदाताओं से कांग्रेस के पक्ष में मतदान करने की अपील की। मौके पर कांग्रेस प्रत्याशी यशस्विनी सहाय ने कहा कि मोदी सरकार सिर्फ जुमलों की सरकार है, अब समय आ गया है कि जनता अपनी वोट की ताकत से जुमलों वाली मोदी सरकार को बदल दे। उन्होंने लोगों से कांग्रेस के पक्ष में मतदान कर उन्हें विजय बनाने की अपील की। पूर्व केंद्रीय मंत्री सुबोधकांत सहाय ने कहा कि जनता के पास मौका है कि महंगाई का बोझ लादने और युवाओं को बेरोजगार करने वाली मोदी सरकार को बदल दे। उन्होंने 25 मई को कांग्रेस में वोट देकर यशस्विनी सहाय को विजय बनाकर इंडिया गठबंधन के हाथों को मजबूत करने की अपील की। आज 16 मई को हटिया लाइन से पानी सप्लाई सेवा रहेगी प्रभावित। सेमफर्ड हॉस्पिटल के पास चार नंबर में हेवी लीकेज की समस्या है। साथ ही रांची के कांटाटोली से बहु बाजार तक पाइपलाइन शिफ्टिंग का महत्वपूर्ण कार्य भी गुरुवार को किया जाना है। ऐसे में आज गुरुवार को सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक हटिया लाइन से जलापूर्ति सेवा बंद रहेगी। हटिया लाइन बंद रहने से Kantatoli sump, church road sump, Siramtoli sump, Doranda sump तथा अशोक नगर संप को आंशिक जलापूर्ति होगी। इस पर कार्यपालक अभियंता शीर्ष जो है कार्य प्रमंडल का अनुमोदन प्राप्त है। हाईकोर्ट ने निगम से पूछा, सड़क पर दुकान लगाने वालों पर क्या कार्रवाई हो रही। रांची के वेंडर मार्केट में फुटपाथ दुकानदारों को स्थान दिए जाने के बाद भी सड़क के किनारे दुकान लगाने पर हाईकोर्ट ने नगर निगम से जवाब मांगा है। जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने निगम को यह बताने के लिए कहा है कि सड़क पर दुकान लगाने के मामले पर निगम की ओर से क्या कार्रवाई की जा रही है। मामले की अगली सुनवाई ग्रीष्म अवकाश के बाद होगी। सुनवाई के दौरान अदालत को बताया गया है कि कई दुकानदारों को वेंडर मार्केट में जगह दे दी गई है, लेकिन वह सड़क के किनारे ही दुकान लगाते हैं। नगर निगम की ओर से कहा गया है कि लालपुर से डिस्टिलरी पुल तक सड़क को खाली कर दिया गया है। अदालत ने कहा है कि यह कार्य सिर्फ इसी क्षेत्र के लिए नहीं था। रांची में जहां पर भी सड़क के किनारे दुकानें लगती हैं, उन क्षेत्रों में भी फुटपाथ दुकानदारों को हटाया जाए ताकि लोगों को जाम की समस्या से निजात मिल पाए और दुकानदारों का जो है पुनर्वास भी हो सके। गिरिडीह में गवाही देने कोर्ट जा रहे युवक की हत्या। गिरिडीह शहर में जमीन विवाद को लेकर बुधवार की सुबह नवजीवन नर्सिंग होम के समीप बदमाशों ने मिलकर एक युवक पर चाकू से हमला कर दिया, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल स्थिति में नवजीवन नर्सिंग होम में प्राथमिक इलाज के बाद उसे असरफी हॉस्पिटल धनबाद रेफर कर दिया गया, लेकिन रास्ते में ही उसकी मौत हो गई। यह घटना नगर थाना इलाके के निखर होटल के पास की है। घटना में मुफस्सिल थाना इलाके के सीहोडी निवासी छोटू यादव की मौत हो गई है। घटना के बाद नाराज परिजनों और मोहल्ले के लोगों ने जो है सड़क पर शव रखते हुए सड़क को जाम कर दिया। लोग जल्द से जल्द जो है हत्यारों की गिरफ्तारी करने की मांग कर रहे थे। बताया जा रहा है कि छोटू यादव डीडीसी आवास के आगे टैक्सी स्टैंड के पास था। इसी बीच पांच से छह युवक आए और छोटू पर ताबड़तोड़ हमला करने लगे। घटना को अंजाम देने के बाद हमलावर फरार हो गए। मृतक की मां का कहना है कि उसके बेटे पर हमला करने वालों में प्रीतम, संजय, राहुल है। मृतक के भाई संजय यादव का कहना है कि दो सौ अंठानवे बीस मुकदमा की गवाही में उन लोगों का नाम है। बुधवार को इसी केस की गवाही देने उसका भाई आ रहा था, इसी बीच हमला कर दिया गया। बताया कि हमलावर हाल ही में जेल से बाहर आए हैं। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। झारखंड में भ्रष्टाचार का आज एक और विकेट गिरा। प्रतुल मंत्री आलमगीर आलम की गिरफ्तारी के बाद भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने सत्ता पक्ष पर हमला बोला है। प्रतुल ने बयान जारी कर कहा है कि झारखंड में भ्रष्टाचार का आज एक और विकेट गिरा। आलमगीर आलम को अरबों रुपए के टेंडर घोटाले मामले में ED ने गिरफ्तार कर लिया है। इसके पहले पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी गिरफ्तार हो चुके हैं। यह नरेंद्र मोदी का न्यू इंडिया है, यहाँ आप उच्च पद पर भी रहकर भ्रष्टाचार करके बच नहीं सकते। प्रतुल ने कहा है कि यह तो शुरुआत है, अभी तो अरबों रुपए का जो टेंडर घोटाला हुआ है उसकी जांच जारी रहेगी। बागबेड़ा फायरिंग मामले में छह गिरफ्तार, भारी मात्रा में हथियार और गोली बरामद, पुलिस ने भेजा जेल। जमशेदपुर के बागबेड़ा में विजय उर्फ मोनू पर फायरिंग करने के मामले में पुलिस ने बीते दिनों मुख्य साजिशकर्ता कन्हैया सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। इधर मोनू पर फायरिंग करने वाले मोहम्मद चांद और नीरज दुबे समेत उलीडीह में गुड्डू पांडे के घर पर भी फायरिंग करने वाले सिंटू सिंह, डेविड टोप्पो, सुनील रजक और ब्रजेश कुमार पांडे भी पुलिस के हत्थे चढ़े हैं। आरोपियों की निशानदेही पर पुलिस ने एक रिपीटर बंदूक, चार देसी पिस्टल, एक देशी कट्टा और कुल 102 राउंड गोली भी बरामद की है। बुधवार को सभी को जेल भेज दिया गया है। मामले की जानकारी देते हुए एसएसपी किशोर कौशल ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि सभी आरोपी कोलकाता में छिपे हुए हैं। इसके बाद डीएसपी भोला प्रसाद सिंह के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। टीम ने कोलकाता पुलिस की मदद से कोलकाता के बागयुटी थाना क्षेत्र के लोकनाथ अपार्टमेंट में छापेमारी की। इस दौरान नीरज दुबे, डेविड टोप्पो, मोहम्मद चांद, जो है सिंटू सिंह और ब्रजेश कुमार पांडे को गिरफ्तार किया। इसके अलावा पुलिस ने सुनील रजक को जमशेदपुर से ही गिरफ्तार किया। जमशेदपुर के बिरसानगर में उत्पाद विभाग ने की छापेमारी, दो अवैध शराब भट्टी ध्वस्त। Loksabha chunav को लेकर उत्पाद विभाग लगातार छापेमारी कर अवैध शराब जब्त कर रही है। इसी अभियान के तहत बुधवार को गुप्त सूचना के आधार पर विभाग ने बिरसानगर थाना क्षेत्र के नूतनडीह और मनपीटा में अभियान चलाया। इस दौरान स्थानीय दुखू महतो द्वारा जो है संचालित दो अवैध महुआ चुलाई शराब की भट्टियों पर छापेमारी की गई, जिसमें मिट्टी में गाड़ कर रखे ड्रामों में संचित जावा महुआ कुल चौदह हजार किलोग्राम तथा प्लास्टिक के बड़े थैलों में रखे तैयार अवैध चुलाई शराब कुल सौ लीटर को घटनास्थल से बरामद किया गया। कालीचरण सिंह ने चलाया जनसंपर्क अभियान, जीत का मांगा आशीर्वाद। बुधवार को चतरा लोकसभा क्षेत्र से भाजपा प्रत्याशी कालीचरण सिंह ने बालूमाथ के झाबर, इचाक व बालू में जनसंपर्क अभियान चलाया। कहा कि आजादी के बाद पहली बार स्थानीय प्रत्याशी के रूप में भाजपा केंद्रीय नेतृत्व ने उन पर जो विश्वास जताया है उस पर खरा उतरेंगे। उन्होंने आम जनता से उन्हें विजय बनाने की अपील की है। अब की बार 400 पार नारे के साथ कालीचरण सिंह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों को मजबूत करने का आह्वान किया।
मतदाता जागरूकता के लिए चला अभियान, दस हजार लोगों ने मिलकर दिया संदेश, करे वोट, डीसी लगा रहे हैं रात्रि चौपाल। 20 मई को होने वाले चतरा Loksabha chunav में मतदान प्रतिशत में बढ़ोतरी के लिए जिला प्रशासन लगातार प्रयास कर रहा है। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त रमेश घोलप के नेतृत्व में जिला प्रशासन के अधिकारी स्वीप कार्यक्रम के तहत लगातार लोगों को मतदान के प्रति जागरूक करने में जुटे हैं। जिला मुख्यालय से लेकर घोर नक्सल प्रभावित इलाकों तक रात्रि चौपाल, मेहंदी प्रतियोगिता, साइकिल रैली के अलावा डोर टू डोर अधिकारी पहुंचकर लोगों को लोकतांत्रिक महापर्व में अपनी सकारात्मक भागीदारी सुनिश्चित करने को ले प्रेरित कर रहे हैं। इसी अभियान के तहत डीईओ रमेश घोलप के पहल पर चतरा में पहली बार चुनाव चेतना मानव कलाकृति के माध्यम से लोगों को वोट के प्रति जागरूक करने की पहल की गई। भाजपा उम्मीदवार संजय सेठ ने हटिया विधानसभा क्षेत्र में चलाया जनसंपर्क अभियान। रांची लोकसभा क्षेत्र के भाजपा प्रत्याशी संजय सेठ ने बुधवार को हटिया विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत नगड़ी प्रखंड के एडचेरो, साहिर, नगड़ी, नारो, लालगुटवा, नयासराय, दलादली, रामपुर और गुदली पोखर में जनसंपर्क अभियान चलाया। इस दौरान संजय सेठ ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सामाजिक न्याय और सामाजिक उत्थान के सशक्तिकरण के लिए तत्पर हैं। कमजोर वर्गों की आकांक्षाओं की पूर्ति करना और उनके अधिकारों की रक्षा करना मोदी का लक्ष्य है। अनुसूचित जाति, पिछड़ा वर्ग और सफाई कर्मचारियों पर ध्यान केंद्रित करते हुए उनके सशक्तिकरण पर जोर देते हुए उन्हें बेहतर शिक्षा और रोजगार के लिए ऋण उपलब्ध करा रही है। संजय सेठ ने कहा कि भाजपा का मूल मंत्र है सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास। इन्हीं मूल मंत्रों के साथ प्रधानमंत्री काम करते हैं, जबकि कांग्रेस तुष्टिकरण की राजनीति करती है।
तो ये थी आज की झारखंड की टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह से झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो अभी के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट खबरों के साथ। धन्यवाद।